आज हम सुनेंगे kartik maas ka 30 va adhyay. भगवान कृष्ण ने कहा कि हे प्रिय, नारद जी के वचन सुनकर महाराज पृथु बड़े विस्मित हैं और उन्होंने नारद जी का पूजन करके उनको विदा भी किया है। इसलिए माघ, कार्तिक और एकादशी ये तीन व्रत मुझे बहुत प्रिय हैं। वनस्पतियों में तुलसी, महीने में कार्तिक, तिथियों में एकादशी और क्षेत्रों में श्री कार्तिक मुझे बहुत प्रिय हैं। जो प्राणी जितेंद्रिय होकर उनका सेवन करता है वो यज्ञ करने वाले मनुष्य से भी अधिक प्रिय लगता है। जो प्राणी विधि से इनकी सेवा करते हैं उनके मेरे अनुग्रह से सब पाप दूर हो जाते हैं। भगवान कृष्ण के वचन सुनकर सत्यभामा ने कहा कि हे नाथ, आपने ये बात बड़ी आश्चर्यजनक कही कि दूसरों के लिए पुण्य के फल से कलह की मुक्ति हो गई। ये प्रभावशाली kartik maas आपको अधिक प्रिय है, जिसे प्रतिद्रोह का पाप केवल स्नान के पुण्य से ही नष्ट हो गया। दूसरे मनुष्य द्वारा किया हुआ पुण्य उनके देने से कैसे मिल जाता है, आप मुझे ये सब बताइए। तब भगवान कृष्ण ने कहा कि बिना दिए हुए पुण्य और पाप जिस कर्म द्वारा मिलता है वो सुनो। सतगुण में देश, ग्राम और कुलों को दिया हुआ पुण्य ये पाप मिलता था, लेकिन कलयुग में केवल पाप और पुण्य का फल भोगना पड़ता है। संसर्ग न करने पर भी ये व्यवस्था की गई है कि संसर्ग से जैसे पाप और पुण्य दूसरे को मिलते हैं, उनकी व्यवस्था भी सुनो। पढ़ाना, यज्ञ कराना और साथ में भोजन करने से पाप पुण्य का आधा फल मिलता है। एक आसन पर बैठने और सवारी पर चढ़ने से, श्वास के आने जाने से पुण्य और पाप का चौथा भाग प्राणी मात्र को मिलता है। स्पर्श करने, भोजन करने और दूसरे की स्तुति करने से पुण्य और पाप का छठा भाग मिलता है। दर्शन करने, सुनने और ध्यान करने से मनुष्य को पुण्य और पाप का दसवां अंश मिलता है। दूसरों की निंदा, चुगली और धिक्कार करने से उनका सातवां भाग मिलता है। पुण्य करने वाले मनुष्य को जो कोई पुण्य करने वाले मनुष्य की जो कोई सेवा करता है वो सेवा का भाग लेता है, अपना पुण्य उसे देता है। नौकर और शिष्य के अतिरिक्त जो मनुष्य दूसरों से सेवा करवाकर उसे पैसे नहीं देता, वो सेवक उनके पुण्य का भागी होता है। पंक्ति में बैठे बैठे हुए भोजन करने वालों की पत्तल जो व्यक्ति लांघता है, उसे जिसकी भी पत्तल उसने लांघी है उसे पुण्य का छठा भाग मिल देता है। स्नान और ध्यान आदि करते हुए मनुष्य से जो व्यक्ति बातचीत करता है या उसे छूता है वो पुण्य का छठा भाग उसे दे डालता है। जो मनुष्य धर्म के काम के लिए दूसरे से धन मांगता है, पुण्य का भागी होता है। ठीक उसी तरह जिस तरह की दान करने वाला पुण्य का भागी होता है और जो मनुष्य धर्म का उपदेश करता है उसके पश्चात श्रोता से याचना करता है, वो अपने पुण्य का छठा भाग उसे देता है। मनुष्य दूसरों का धन चुराकर उससे धर्म करता है, वो चोरी का फल भोगता है और जल्दी ही निर्धन हो जाता है। जिसका धन चुराता है वो पुण्य का भागी होता है। बिना ऋण के उतरे जो मनुष्य मर जाते हैं उनको ऋण देने वाले सज्जन पुण्य के भागी होते हैं। शिक्षा देने वाला, सलाह देने वाला, सामग्री को जुटाने वाला और प्रेरणा देने वाला, ये पाप और पुण्य के छठे भाग को प्राप्त करते हैं। राजा के पाप पुण्य के षष्ठांश का भोगी होता है। गुरु शिष्य का, पति पत्नी का, पिता पुत्र का, स्त्री पुरुष के लिए पुण्य का छठा भाग पाती है। पति को खुश करने वाली आज्ञाकारी स्त्री पति के लिए पुण्य का आधा भाग ले लेती है। जो पुण्यात्मा पराये लोगों को दान करता है वो उनके पुण्य का छठा भाग प्राप्त करता है। जीविका देने वाला मनुष्य जीविका ग्रहण करने वाले मनुष्य के पुण्य के छठे भाग को प्राप्त करता है। इस प्रकार दूसरों के लिए पुण्य और पाप बिना देने के भी दूसरों को मिल सकते हैं। ये नियम जो कि मैंने बताए हैं ये कलयुग में लागू नहीं होते। कलयुग में तो सिर्फ एकमात्र कर्ता को ही अपने पाप और पुण्य भोगने पड़ते हैं। इस संबंध में एक बड़ा पुराना इतिहास जो कि पवित्र भी है, बुद्धि को देने वाला भी कहता है, ध्यान से सुनो। अभी तक जिन्होंने हमारे चैनल को सब्सक्राइब और हमारी वीडियोस को लाइक नहीं किया है, प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमारी वीडियोस को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।